क्रिकेट के जन्मदाता कौन है? इंग्लैंड, ठीक है। और आपके क्रिकेट में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह ग्यारह प्रत्येक टीम में। क्रिकेट की औपचारिक शुरुआत हुई थी दोस्तों इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया से और अठारह सौ सतासी ईस्वी मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। प्रथम एक दिवसीय क्रिकेट कब शुरुआत हुआ था? इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। क्रिकेट की पिच की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? बीस पॉइंट बारह इंटू तीन पॉइंट पाँच मीटर, ठीक है। क्रिकेट के बल्ले की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? अड़तीस गुने चार पॉइंट टू फाइव इंच, या आप बोल सकते हैं ninety seven into one point eight centimetre. बल्ला का भार कितना होता है? वन पॉइंट वन से वन पॉइंट फोर किलोग्राम। गेंद का वजन कितना होता है? एक सौ पचपन पॉइंट नाइन से लेके एक सौ तिरसठ ग्राम। स्टंप की ऊंचाई कितनी होती है? अट्ठाईस इंच। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण तथ्य है, आप इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो दोस्तों हम लोग फोटो के माध्यम से पिच को समझने की कोशिश करते हैं कि इसकी लंबाई चौड़ाई क्या है। देखिए आप इस फोटो में देख सकते हैं दोस्तों, इसमें स्टंप से स्टंप की दूरी आपका बाईस यार्ड है, तो बीस पॉइंट बारह मीटर। और अगर पूरी पिच की बात की जाए तो चौबीस पॉइंट सिक्सटी सेवन यार्ड, मतलब बाईस पॉइंट छप्पन मीटर, ठीक है। और आपका इसकी चौड़ाई कितनी होगी? दस फीट, तीन पॉइंट जीरो फाइव मीटर। और आप दोस्तों स्टंप की ऊंचाई देख सकते हैं इकहत्तर सेंटीमीटर या अट्ठाईस इंच। चलिए दोस्तों क्रिकेट की ट्रॉफीज की ट्रिक को देखते हैं। ट्रिक जानने से पहले दोस्तों आपको एक सेंटेंस याद रखना होगा। सेंटेंस क्या है? वो सेंटेंस दोस्तों आपको ये है, सेंटेंस है इस बार दिलीप जीरो रन देगा और शायद एशिया कप विजय करेगा। तो आपको ये सेंटेंस दोस्तों तीन चार बार बोलना है। तीन चार बार बोलने से क्या होगा दोस्तों, आपको याद हो जाएगा। तो आपको बोलना क्या है, इस बार दिलीप जीरो रन देगा और शायद एशिया कप विजय करेगा। तो दोस्तों इसको समझाने के लिए मैंने आपके लिए एक पिक्चर के माध्यम से भी समझाने की कोशिश की है ताकि ये आपको ट्रिक याद रहे। दिलीप है, दिलीप जो बॉल कर रहा है वो जीरो रन अगर दे देता है तो वो शायद एशिया कप विजय करेगा, ठीक है। अगर दिलीप जीरो रन दे देगा तो एशिया कप विजय करेगा। आप देख सकते हैं कि बीच में एशिया कप दिया गया है और साइड में दिलीप है और इधर ये बॉलिंग कर रहा है, ये बैटिंग कर रहे हैं। तो अगर अगर दिलीप इस बॉल में जीरो रन दे देगा तो एशिया कप विजय कर जाएगा, ठीक है। आप इसे फोटो के माध्यम से भी समझने की कोशिश कीजिए और तीन चार बार रिकॉल कीजिए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम लोग इस सेंटेंस से कि किस किस ट्रॉफीज़ की हमें जानकारी मिलती है। तो दोस्तों ट्रॉफीज़ क्या क्या आएंगी, देखिए आपको ई इस लिखा हुआ है ना, इस आपको इस सेंटेंस तो याद रखना है, इस बार दिलीप जीरो रन देगा और शायद एशिया कप विजय करेगा। इससे आपका हो जाएगा ईरानी कप, ठीक है। आपका स से हो जाएगा आपका सी के नायडू ट्रॉफी। आपको तीन चार बार रिकॉल करना है, ई से ईरानी कप, स से आपका सी के नायडू ट्रॉफी। बाहर से कुछ नहीं होगा दोस्तों, दिलीप से हो जाएगा दिलीप ट्रॉफी, ठीक है। जी से हो जाएगा आपका जी डी बिरला ट्रॉफी। तो आप तीन चार बार रिकॉल करेंगे ई से आपका हो जाएगा ईरानी कप, सौ से हो जाएगा सी के नायडू कप, दिल, दिलीप से हो जाएगा दिलीप ट्रॉफी, जी से हो जाएगा जी डी बिरला ट्रॉफी। और रो से क्या हो जाएगा? रो से हो जाएगा आपका रोहिंग्टन ट्रॉफी। रन से क्या हो जाएगा? रन से हो जाएगा आपका रणजी ट्रॉफी। आप रिलेट करने की कोशिश कीजिए, र से run, Ranji, Ranji run, Ranji run, रो रोहिंग्टन, रो रोहिंग्टन। आप देख सकते हैं सब चीज़ मैच कर रहा है। ई से ईरानी, सौ से सी के नायडू, दी दिलीप से दिलीप ट्रॉफी, जी से आपका जी डी बिरला ट्रॉफी, रो से रोहिंग्टन ट्रॉफी, र से रन से रणजी ट्रॉफी। ठीक है, सेंटेंस आपको भूलना नहीं है दोस्तों, अगर सेंटेंस आप भूल गए तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आपको सेंटेंस ये याद रखना है, इस बार दिलीप जीरो रन देगा और शायद एशिया कप विजय करेगा। तो चलिए आगे देखते हैं और कौन सी ट्रॉफी है। देगा से क्या होगा? देगा से होगा आपका देवधर ट्रॉफी। रिलेट करने की कोशिश कीजिए, देगा देवधर, देगा देवधर, रणजी रन, रणजी से रन, रो से रोहिंग्टन, रो से रोहिंग्टन, जी से जी डी बिरला, दिलीप से दिलीप ट्रॉफी, सौ से सी डी नायडू ट्रॉफी और ई से ईरानी कप। इसी तरह आप सबको रिलेट करने की कोशिश करेंगे, तीन चार बार याद करने की कोशिश करेंगे तो आपको हो जाएगा। तीन चार बार रिकॉल करना है दोस्तों आपको, तो बस तीन चार बार रिकॉल किए आपको याद हो जाएगा। ई से ईरानी कप, सौ से सी के नायडू कप, दिलीप से दिलीप ट्रॉफी, जी से जी डी बिरला ट्रॉफी, रो से रोहिंग्टन ट्रॉफी, र से रणजी ट्रॉफी, देगा से देवधर ट्रॉफी। आप रिलेट करने की कोशिश कीजिए। और से कुछ नहीं होगा दोस्तों, शायद से होगा आपका सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, शायद सैयद, शायद सैयद। आप देख देख सकते हैं सिमिलर वर्ड जैसा अनाउंस हो रहा है, शायद सैयद, शायद सैयद, तो शायद से सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। ठीक है, और आपका एशिया से एशिया कप ही होगा, एशिया से एशिया कप, विजय से आपका हो जाएगा विजय हजारे ट्रॉफी। ठीक है, तो दोस्तों ये थी आपकी। तो दोस्तों ये सब आप तीन चार बार रिकॉल करेंगे तो आपको याद आ जाएगा। आपको कैसे याद करना है, बस सेंटेंस याद रखना है, इस बार दिलीप जीरो रन देगा और शायद एशिया कप विजय करेगा करेगा। तो मैंने आपको फोटो के माध्यम से भी समझाने की कोशिश की, आपने देख लिया फोटो के माध्यम से भी, और इसे आप समझ गए इसे कौन सी कौन सी ट्रॉफी आपके इस सेंटेंस से बन रही है।
महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। फुटबॉल के दोस्तों जन्मदाता कौन है? इंग्लैंड, ठीक है। और आपके फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह ग्यारह प्रत्येक टीम में। फुटबॉल की औपचारिक शुरुआत इंग्लैंड वर्सेस स्कॉटलैंड अठारह बहत्तर ईस्वी में। फुटबॉल की फील्ड की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? 110 यार्ड इंटू 70 यार्ड। फुटबॉल में बॉल की परिधि कितनी होती है? 22 सेंटीमीटर डायमीटर होता है और अड़सठ से 70 सेंटीमीटर सरकमफ्रेंस। ठीक है। फुटबॉल में गेंद का वजन कितना होता है? 410 से 450 ग्राम। या तो आप उसमें प्रेशर की बात की जाए तो इसमें दोस्तों इसकी प्रेशर होती है आपकी 8.7 से लेके 16.0 दबाव प्रेशर। ठीक है। तीन भाई थे दोस्तों, तीन भाई में से दो भाई आपके बात करते हैं जिनका नाम संतोष और आशुतोष था। संतोष और आशुतोष को फुटबॉल खेलना और देखना बहुत पसंद था। ठीक है, तो वो लोग बात क्या करते हैं, वो लोग बात करते हैं कि संतोष और आशुतोष से कहता है कि रोज की तरह कल सुबह भी दुकान में फीफा वर्ल्ड कप देखेंगे। ठीक है, दुकान में वो लोग बात करते हैं कि रोज की तरह कल सुबह भी हम लोग फीफा वर्ल्ड कप देखेंगे। तो क्या होता है इसी बीच में, इसका बीच में क्या होता है कि आपका उसके छोटा भाई जो रहता है वो छोटा भाई सुन लेता है इन लोग की बात।
संतोष और आशुतोष की बात। तो वो सोचता है कि ठीक है, मैं मम्मी को बता दूँगा। तो मम्मी को जब बताता है तो वो बोलता है, संतोष और आशुतोष रोज सुबह दुकान में फीफा वर्ल्ड कप देखते हैं। तो दोस्तों वो दुकान नहीं बोल पाता है, वो क्या है, बच्चा है, बच्चा है तो दुकान बोल पाता है, ठीक है। तो यही आपका ट्रिक बन गया, संतोष और आशुतोष रोज सुबह दुकान में फीफा वर्ल्ड कप देखते हैं। तो ट्रिक आपका यही हो गया, आपको ये सेंटेंस याद रखना है, संतोष और आशुतोष रोज सुबह दुकान में फीफा वर्ल्ड कप देखते हैं। तो वो बच्चा है, बच्चा दुकान नहीं बोल पाता, वो बोलता है दुकान, ठीक है। तो दोस्तों यही आपकी कहानी थी, यही कहानी आपको याद रखनी है, जिससे आपकी फुटबॉल की ट्रॉफी की ट्रिक बनेगी, ठीक है। तो आपको ये सेंटेंस याद भी रखना है, संतोष और आशुतोष रोज सुबह दुकान, वो बच्चा है तो दुकान नहीं बोल पाते तो दुकान, दुकान में फीफा वर्ल्ड कप देखते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या क्या इसमें ट्रॉफी इससे बन रही है। देखिए संतोष से आपका बनता है संतोष ट्रॉफी, ये तो याद हो जाएगा। संतोष और आशुतोष दो बच्चे थे, वो लोग रोज सुबह दुकान में फीफा वर्ल्ड कप देखते थे। कितनी इजी कहानी है, आप रिलेट करने की कोशिश करेंगे, तीन चार बार रिकॉल करने की कोशिश करेंगे तो आपको याद हो जाएगी, ठीक है। तो उससे रिलेट होगा कैसे, संतोष से संतोष ट्रॉफी, आशुतोष से आशुतोष ट्रॉफी। आपको बस सेंटेंस याद रखना है, पिक्चर कहानी याद रखनी है, पिक्चर के माध्यम से भी मैंने समझाने की कोशिश की कि आपको जल्दी याद हो जाए। तो आपको क्या है, संतोष से संतोष ट्रॉफी, आशुतोष से आशुतोष कप, और रोज से दोस्तों रोज का सिर्फ रो होगा, रो से आपका रोवर्स कप, रो रोवर्स, रो रोवर्स। आपको बस रिलेट करने की कोशिश करनी है, आपको ट्रिक ये सेंटेंस याद रखेंगे तो आप कोई भी कप इसकी आसानी से बता सकते हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, सुबह सुबह का शुभ लेना है खाली, शुभ से सुब्रतो कप, शुभ से सुब्रतो कप। आपको सेंटेंस याद रखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, इजीली याद हो जाएगा। ये सब तीन चार बार आप रिकॉल करेंगे तो आपको इजीली याद हो जाएगा। अब देखिए दुकान को, क्योंकि बच्चा है तो वो बच्चा दुकान नहीं बोल पाया तो दुकान बोल पाया, तो डू, डू से आपका हो जाएगा डूरंड कप, ठीक है, डू से डूरंड कप। मे से आपका क्या हो जाएगा, मेडेका कप, मेडेका कप, ठीक है। आप ये तीन चार बार बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा। तो दोस्तों फीफा है, फीफा से आप समझ सकते हैं कि फीफा आपका फुटबॉल में होता है, फीफा से तो ये ट्रिक आपका फुटबॉल का है। तो क्योंकि हम लोग या रिलेट कैसे करेंगे कि ये फुटबॉल का ट्रिक है मेरा, क्योंकि ये फीफा वर्ल्ड कप से दिया हुआ है, तो फीफा वर्ल्ड कप का है आपका फुटबॉल का ट्रॉफी का ट्रिक। तो आपको सेंटेंस ये याद रखना है, संतोष और आशुतोष रोज सुबह दुकान, दुकान नहीं दुकान, क्योंकि बच्चा बोल रहा है, दुकान में फीफा वर्ल्ड कप देखते हैं। तो ये संत, आपका संतोष से हो गया संतोष ट्रॉफी, आशुतोष से हो गया आशुतोष कप, रोज, रोज का रोज से हो गया रोवर्स कप, सुबह से शुभ से हो गया सुब्रतो कप, डू से हो गया डूरंड कप, मे से हो गया मेटका कप, और फीफा वर्ल्ड कप है आपका फुटबॉल की ट्रॉफी का ट्रिक्स, तो फीफा वर्ल्ड कप।
लोग कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं बैडमिंटन के बारे में। दोस्तों बैडमिंटन के खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, दो या चार होती है, ठीक है। मैदान की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है, चौवालीस फीट इंटू सत्रह फीट, ठीक है, वो भी अगर एकल में मतलब सिंगल में।
मैदान की लंबाई चौड़ाई अगर दोस्तों डबल में बोला जाए तो चौवालीस गुने बीस फीट, ठीक है। नेट की ऊंचाई कितनी होती है? 1.55 मीटर या 5 फीट। रैकेट का भार कितना होता है? पचासी से लेके 140 ग्राम। शटल कॉक का वजन कितना होता है? 4.74 से लेके 5.51 ग्राम। और दोस्तों पंखुड़ियाँ की संख्या कितनी होती है? 14 से 16। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण तथ्य आप याद करके रखिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। फिगर के द्वारा आप समझ सकते हैं कि इसकी लंबाई चौड़ाई देख सकते हैं, आपको समझने में आसानी होगी। लंबाई अगर पूछा जाए तो 44 फीट और देख सकते हैं आप कोर्ट की चौड़ाई आपकी 20 फीट डबल के लिए और 17 फीट सिंगल के लिए, और नेट की लंबाई होगी 5 फीट, ठीक है। तो चलिए बैडमिंटन की ट्रॉफी की ट्रिक्स को देखते हैं। तो दोस्तों बैडमिंटन कप की ट्रॉफीज़ को याद करने के लिए आपको एक सेंटेंस याद रखना होगा। वो सेंटेंस क्या है दोस्तों? वो सेंटेंस ये है, थम पर बैठ उबेर और सुधीर को अमृत न चढ़ा। आप इसे चार पांच बार बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा, थम पर बैठ उबेर और सुधीर को अमृत न चढ़ा। तो इसके लिए दोस्तों याद करने के लिए मैंने आपको फोटो भी दे दिया। फोटो से आपको क्या होगा कि जल्दी याद हो जाएगा। तो देखिए क्या है फोटो, देखिए थम पर आपका बैठा हुआ है उबेर और सुधीर, जिसको अमृत नहीं चढ़ा। तो ठीक है, इसी से याद रखिएगा। आप चार बार, तीन चार बार रिकॉल कीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। थम पर बैठ उबेर और सुधीर को अमृत न चढ़ा, ठीक है। थम पर बैठ उबेर और सुधीर को अमृत न चढ़ा। तीन चार बार रिकॉल कीजिएगा तो आपको ये सेंटेंस याद हो जाएगा और फोटो से भी आपको समझ में आ जाएगा, माइंड में आपका रहेगा कि ऐसा फोटो था तो ऐसा ही होगा। थम पर उबेर और सुधीर बैठा हुआ है जिसको अमृत नहीं चढ़ा, ठीक है। देखिए समझते हैं कैसे क्या क्या है ट्रॉफीज। हम लोग थम से थॉमस याद रखेंगे, थम से थॉमस, थम से थॉमस। तीन चार बार आप रिकॉल करेंगे आपको याद आ जाएगा। नहीं होगा तो फिगर से आप याद करेंगे कि दो बच्चे थे उबेर और सुधीर जो थम पे बैठे थे उन्हें अमृत नहीं चढ़ा। तो ये सब आप याद रखेंगे तो उससे आपको ये ट्रिक्स याद आ जाएगी। तो थम से थॉमस, पर से कुछ नहीं होगा दोस्तों, पर ये ऐसे ही रखा गया है। तो बैट से, बैट से बैडमिंटन, ठीक है, बैडमिंटन को रिलेट करिएगा कि ये बैडमिंटन का ट्रिक्स है। तो बैट से बैडमिंटन और उबेर से उबेर कप, ठीक है, उबेर से उबेर कप, सुधीर से सुधीरमन कप, ठीक है, सुधीर से सुधीरमन कप। तीन चार बार आप रिकॉल करेंगे आपको याद हो जाएगा। सुधीर से सुधीरमन कप और अमृत से अमृत दीवान कप, ठीक है, और ना से नारंग कप और चड्डा से आपका चड्ढा कप, ठीक है। आप ये चीज़ तीन चार बार रिकॉल करेंगे। थंब से थॉमस कप, बैट से बैडमिंटन कप, उबेर से उबेर कप, सुधीर से सुधीरमन कप, अमृत से दीवान अमृत दीवान कप और ना से नारंग कप और चड्डा से चड्डा कप। तो उसको आपको लिए आपको ये ट्रिक्स याद रखना होगा, थंब पर बैट उबेर और सुधीर को अमृत ना चढ़ा, ठीक है। चलिए हम लोग कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी कर लेते हैं दोस्तों इस पर रिलेटेड कि क्या क्या क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। किस अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में थॉमस कप दिया जाता है? क्रिकेट, बैडमिंटन, टेनिस या फुटबॉल? तो इसका सही उत्तर होगा आपका बैडमिंटन, क्योंकि थॉमस कप हम लोग जाने ट्रिक्स से जाने कि थॉमस हम लोग का बैडमिंटन में आता है, ठीक है।
फिर किस अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में उबेर कप दिया जाता है? तो इसका भी आंसर होगा आपका बैडमिंटन के, क्योंकि हम लोग का ट्रिक्स क्या था, थंपर बैट उबेर और सुधीर को अमृत ना चढ़ा, ठीक है। थॉमस कप का संबंध किस खेल के साथ है? तो इसका भी उत्तर क्या होगा आपका बैडमिंटन, ठीक है। उबेर कप का संबंध किस खेल के साथ है? आपका उबेर कप भी आपका आता है बैडमिंटन में, तो ये भी आपका बैडमिंटन में। तो ट्रिक को ट्रिक्स याद रखना है, अगर ट्रिक्स आप याद नहीं रखेंगे तो आप ये सब क्वेश्चन भी गलत करके आएंगे। तो आपको ट्रिक्स याद रखना है क्या कि थंपर बैट उबेर और सुधीर को अमृत ना चढ़ा, ठीक है। ये ट्रिक्स है, ट्रिक्स आप याद रखिएगा। और दोस्तों पांचवा क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है, बैडमिंटन के कॉर्क का वजन क्या होता है? आपको महत्वपूर्ण तथ्य में मैंने बता दिया कि बैडमिंटन का कॉर्क का वजन कितना होता है, तो आप बता सकते हैं इसे। देखिए कितना होगा, इसका आंसर होगा आपका 4.74 से 5.51 ग्राम, ठीक है। बैडमिंटन का जाल का कितना ऊंचाई होता है? तो आपको जाल का भी मैंने आपको फोटो के साथ बताया दोस्तों कि कोर्ट में कितनी लंबाई चौड़ाई होती है, सिंगल के लिए कितनी होती है, डबल के लिए कितनी होती है, ठीक है। तो उसका इसका जाल का भी बताया, जाल का कितना होगा 5 फुट, ठीक है।